Hi everyone, welcome to SSC INSIGHT. तो आज हम वोकैब का पार्ट करेंगे idioms एंड फ्रेजेस। कल एसएससी ने CGL एंड CHSL का डेट्स डिक्लेयर कर दिया है। आपका नेक्स्ट जो एग्जाम आ रहा है वो SSC CGL 2021 जो कि 11 अप्रैल से शुरू होने जा रहा है। That means complete one months अभी तक है आपके पास। तो ये वन मंथ आपको एकदम सब कुछ भूल के सिर्फ प्रिपरेशन में ध्यान देना है, एकदम लग जाओ, इस बार तो सिलेक्शन लेना ही है। सेशन को एकदम ध्यान से सुनना, ठीक है, क्योंकि सेशन में हम सिर्फ क्वेश्चंस आंसर नहीं डिस्कस करते हैं, उससे रिलेटेड जितना भी जो भी होता है सब कुछ हम लोग डिस्कस करते हैं। अगर ध्यान से आप सेशन अटेंड करते हैं ना तो आपको कभी भी स्किप करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारे वीडियो में एक एक सेकंड में भी कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मैं देने की कोशिश करती हूँ, जिससे कि आपका एक सेकंड भी वेस्ट ना हो। एनीवे, हम लोग टेक्स्ट बुक का 4000 स्मार्ट क्वेश्चन बैंक से ये क्वेश्चंस कर रहे थे, क्योंकि ये लेटेस्ट पैटर्न का बुक है। हमारा एसएससी का जो लेटेस्ट पैटर्न है उसको ही हमें फॉलो करते हुए प्रैक्टिस करना है। इस बुक में कुछ स्मार्ट फीचर भी है जो पढ़ते पढ़ते भी हमें काम आएगा। हर क्वेश्चन कितने लोगों ने करेक्टली अटेम्प्ट किया है, कितने लोगों ने स्किप किया है, उसका डेटा हर क्वेश्चन के साथ अटैच रहता है, जो कि हमें हमारा प्रिपरेशन को चेक करने में भी मदद करता है। तो हमारा ये इंग्लिश का क्लास हर ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे को टेन ए एम अपलोड होता है। अगर 10 बजे आपको टाइम नहीं मिल रहा है देखने का, तो दिन में एटलीस्ट एक टाइम सेट कर लो कि इस टाइम में मुझे ये सेशन देख के ख़त्म करना है। एंड जब भी आप सेशन देखने बैठो, मेक श्योर कि आप कॉपी पेन लेके ही सेशन देखने बैठो, ठीक है। ऐसे आराम करते करते या सोते सोते नहीं देखना, क्योंकि उससे आपका सिर्फ टाइम ही जाता है, वो कुछ इफेक्टिव स्टडी नहीं होता है। क्योंकि पढ़ाई के टाइम हमें पढ़ाई की तरह ही बैठना चाहिए, ऐसा नहीं कि हम वीडियोस देख रहे हैं, ये तो एंटरटेनिंग वीडियोस नहीं है। तो आप जब पढ़ाई कर रहे हो एकदम प्रॉपरली बैठ के कॉपी पेन लेके ही पढ़ाई करना, तो आपको ही लगेगा कि हाँ जो पूरा टाइम मैंने इन्वेस्ट किया वो पूरा यूटिलाइजेशन हुआ। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the heavy losses in business came like a bolt from the blue. I hope कि आप लोगों को ये इडियम का मीनिंग पता है। ये कॉमन इडियम है, एसएससी में बार बार पूछा गया है ये idiom. A bolt from the blue, इसका मीनिंग क्या है? देखिए यहाँ पे जो भी हमें idioms मिलेगा ये सेशन में, जो भी क्वेश्चंस में रहेगा या जो भी ऑप्शंस में रहेगा, सभी idioms का मीनिंग और जो भी वर्ड्स है हमें वो मीनिंग जान के ये सेशन को एंड करना है, ठीक है। तो देखिए a bolt from the blue, इसका मीनिंग होता है अ सडन अनएक्सपेक्टेड इवेंट, ठीक है, अ सडन अनएक्सपेक्टेड इवेंट। अब देखिए ये जो इवेंट की बात हम कर रहे हैं ये कुछ हैप्पी इवेंट नहीं है, ठीक है। इसका मीनिंग है जो एक अनवेलकम्ड चीज़ है, ठीक है, एक सडन अनएक्सपेक्टेड इवेंट है बट वो अनवेलकम्ड है, मतलब वो बहुत हैप्पी कुछ नहीं है। We are not welcoming the event which happened unexpectedly. ठीक है, तो यहाँ पे सेंटेंस से ही आप समझ सकते हो कि the heavy losses in business, तो बिजनेस में अगर हैवी लॉस होगा तो वो तो कुछ अच्छा चीज़ नहीं है, कुछ अच्छा welcome करने वाला इवेंट भी नहीं है कि हम खुशी खुशी वो मनाएं, हम खुश हो जाए वो घटना घटने से। ठीक है, तो ये एक नेगेटिव चीज़ को अगर मैं रिप्रेजेंट करना चाहूँ, आइडेंटिफाई करना चाहूँ, तो हम ऐसे बोलते हैं a bolt from the blue, that means a sudden unexpected event. Okay, अब ये ऑप्शन बी जो हमारे मीनिंग के साथ बिल्कुल मैच हो रहा है, hence option 2 is the correct answer. Okay, next. After that road accident in which Neelam was severely injured, everybody believed that she was on her last legs. देखिए ऐसे सेंटेंस में भी आपका idioms एंड फ्रेजेस आता है और सिर्फ idioms दे देता है, उसमें से आपको ऑप्शंस दे देता है कि इसका मीनिंग क्या है, ये idioms का मीनिंग क्या है। ठीक है, ऐसे करके भी दे देता है और सेंटेंस में भी देता है। टू टाइप्स में ही idioms पूछा जाता है एसएससी में। ओके, ये कुछ मैंने क्वेश्चन से लिया है, इसके बाद ऐसा भी है कुछ स्ट्रेट फॉरवर्ड idioms आएगा, उसका मीनिंग पूछा गया है। ठीक है, तो एनीवे यहाँ पे जो idioms है हमारा on her last legs, sentence को अच्छे से पढ़िए। क्या हुआ, नीलम का सीवियर एक्सीडेंट हो गया, रोड एक्सीडेंट के बाद उनका जो इंजुरी है वो सीवियर इंजुरी है, तो उसका कंसिक्वेंस क्या हो सकता है, इससे हम, अगर आपको ये मीनिंग नहीं पता है, idioms का यही खेल है, अगर आपको मीनिंग नहीं पता है ना तो कोई बात नहीं, आप अगर सेंटेंस दे रखा है तो सेंटेंस से आप समझ सकते हो, अगर ऑप्शंस दे रखे हैं तो ऑप्शंस एलिमिनेट करके भी आप अपना अंडरस्टैंडिंग यूज करके भी करेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो देखिए बोल रहा है फर्स्ट ऑप्शन के हैप्पी एंड जॉयस जो होने का कोई चांसेस ही नहीं है, कोई मैच ही नहीं कर रहा है इस सेंटेंस के साथ, तो ये ए तो मैं एलिमिनेट कर दूंगी। Be near to death, okay ये हो सकता है। C sad and angry about life, इसका भी कोई सेंस नहीं बन रहा है, उनका एक्सीडेंट हुआ है, कैसे सैड और एंग्री होगा लाइफ के साथ, वो तो सीवियरली इंज्योर्ड है ऑलरेडी। डी क्या है, एंग्शियस अबाउट अदर पीपल, वो ऑलरेडी सीवियरली इंज्योर्ड है तो उनको भी एंग्शियस अबाउट अदर पीपल के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है, near to death. Okay, on her last legs, मतलब ऑन लास्ट लेग्स, इसका मीनिंग ही ये होता है कि नियर टू डेथ और वेरी टायर्ड। ओके, तो यहाँ पे option B is the correct answer. Okay, next, Imran wanted to be a wildlife photographer but his father was dead set against the idea. अब शायद आपको डेड सेट अगेंस्ट का मीनिंग पता नहीं है, ठीक है, आप कुछ समझ नहीं रहे हो कि क्या होने वाला है, तब सेंटेंस को अच्छे से पढ़ो। Imran wanted to be a wildlife photographer, Imran wildlife photographer होना चाहता था, बट अब जब ये बट यूज हो गया, ठीक है, but his father etcetera etcetera जो भी है, जब भी ये बट यूज हो गया मतलब क्या, इमरान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता था। जब भी मैं बट यूज कर रही हूँ मतलब उनका फादर, उनका जो इच्छा है उसका अगेंस्ट में ही कुछ होगा, इसलिए ही तो बट यूज हो रहा है, है ना। जो वो होना चाहते हैं अगर वही उनका फादर भी एग्री कर रहा है उनके आइडिया के साथ, तो बट यूज करने की कोई जरूरत नहीं थी, ठीक है। यहाँ पे जो ऑप्शन है देखिए, supported, strongly believed in, appreciated, ये तीनों का ही मीनिंग लगभग सेम है, मतलब एक ही आइडिया को ये सपोर्ट कर रहे हैं, इसका मीनिंग ये ए बी सी तीनों का ही एक सेम ही बन रहा है। सिर्फ डी जो ऑप्शन है डिसअप्रूव्ड, यही एकमात्र ऑप्शन है जो कि ये ए बी सी ये तीनों का बिल्कुल ऑपोजिट है, ठीक है। एंड जो सेंटेंस है उसके सेंस के साथ भी फुल्ली मैच कर रहा है, ठीक है। डेड सेट अगेंस्ट मतलब completely opposed to something, okay, completely opposed to something और डिसअप्रूव, ओके। तो option number D is the correct answer. Next question, the principal can not bury his head in the sand, he has to address the increasing problems, okay. तो इस सेंटेंस पढ़ के ही मैं ये ऑप्शंस को छोड़ रही हूँ, इस सेंटेंस पढ़ के ऐसा लग रहा है कि प्रिंसिपल ऐसा कुछ कर रहा है जिससे कि उनका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। क्यों यहाँ पे बोल रहा है कि he has to address the increasing problems, मतलब जो बढ़ता हुआ प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम्स को उनका एड्रेस करना चाहिए, that means वो नहीं कर रहा है, इसलिए बोल रहा है कि he has to, okay, he has to address, okay. तो that means ऐसा कुछ होगा जो उनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये इंक्रीजिंग प्रॉब्लम को एड्रेस करने का, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो नहीं ले रहा है, ऐसा कुछ मीनिंग होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए bury his head due to the complaints, नहीं ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो लग नहीं रहा है। Runs away from the increasing problems, हाँ ऐसा हमें पढ़ के लग रहा था कि हाँ ऐसा कुछ ही होना चाहिए कि वो जो प्रॉब्लम्स है उनको ठीक से वो ध्यान से नहीं देख रहा है, उनको अवॉइड कर रहा है। अच्छा सी बोल रहा है कि अच्छा ये तो नहीं होगा, सी बोल रहा है not show his face due to shame, ऐसा भी कुछ मीनिंग नहीं बन रहा है सेंटेंस से। Bury his head among the papers and complaints, ये भी नहीं है। तो option B is the correct one, okay. Bury his head in the sand, इसका मीनिंग होता है to ignore unpleasant realities, okay, to ignore unpleasant realities, that means to run away from problems, okay. जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन में, जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन में है।
Okay, तो हमारा option number B is the correct one. Next, as he spent a lot lavishly, he must lie in the bed he has made. अब पहले बोल रहा है कि he spent a lot lavishly, okay, बहुत खर्च करता है। अब उसके बाद बोल रहा है कि he must lie in the bed he has made, मतलब अगर मैं सिंपली इसमें जो लिखा है उसका मीनिंग निकालूं तो क्या होता है कि जो बेड उन्होंने तैयार किया है उसमें ही उनको सोना पड़ेगा, ही मस्ट लाई, उसमें ही उनको सोना पड़ेगा जो बेड उन्होंने तैयार किया है। That means जो भी काम वो कर रहा है ना, क्या कर रहे हैं, he spend a lot, he spending lavishly, ठीक है, तो इसका फल उनको भुगतना पड़ेगा, मतलब इसका जो कंसिक्वेंसेस है वो उनको भुगतना पड़ेगा, ऐसा ही कुछ मीनिंग यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एज भी बोल रहा है। अच्छा देखिए क्या है option, he has to lie in the expensive bed, नहीं, he must lie down and rest, of course not, okay, he should enjoy life. अब यहाँ पे ऐसे बोल रहा है कि he spent a lot lavishly, उसका कुछ पॉजिटिव इफेक्ट यहाँ पे बोलेगा ऐसा तो लग नहीं रहा है, ठीक है। डी देखते हैं, he must accept the consequences of his actions which is appropriate here, okay, D is the appropriate one, that whatever he is doing he must accept the consequences of his action because he is spending a lot, he spent a lot lavishly, okay, that's why he have to accept the consequences of his actions, है ना। So option D is the correct answer. Next, a person appointed by two parties to solve a dispute. ये क्या होता है? A person appointed by two parties to solve a dispute. A dispute solve करने के लिए अगर दोनों जो अपोजिशन पार्टीज है दोनों के द्वारा एक ही पर्सन को अगर अपॉइंट किया जाता है तो उनको हम बोलते हैं आर्बिट्रेटर, ओके, आर्बिट्रेटर बोलते हैं उनको, ठीक है। तो आर्बिट्रेटर का तो मीनिंग हमें समझ में आ गया। आप देखते हैं फर्स्ट वन जो है एमेच्योर, इसका मीनिंग क्या है। एमेच्योर का मीनिंग आपको शायद पता होगा, अगर कुछ भी नहीं पता है तो कोई भी, अगर मैं इंस्टाग्राम की प्रोफाइल की बात करूँ, कोई भी इंस्टाग्राम प्रोफाइल आप खोलोगे तो वहाँ पे देखोगे एमेच्योर फोटोग्राफर लिखा है। कोई भी फोटोग्राफी करते हैं तो वो उनका बायो में एमेच्योर फोटोग्राफर लिख ही देते हैं। तो क्या होगा इसका मीनिंग? एमेच्योर मतलब जो करता है वो उनका प्रोफेशन नहीं है, उनको अच्छा लगता है इसलिए वो करते हैं, ठीक है। One who does a thing for pleasure, उनको अच्छा लगता है इसलिए वो करते हैं, and not as a profession, मतलब वो उनका प्रोफेशन के लिए वो नहीं करता है, ठीक है, वो उनका प्रोफेशन नहीं है बट उनको अच्छा लगता है इसलिए वो करते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं हम एमेच्योर। हो गया। सी क्या है, बी क्या है, cynosure. Cynosure centre of attraction. Okay, one who is centre of attraction. आप भी एक गवर्नमेंट जॉब लगा लो, आप भी सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन जाओगे सबके नज़रों में, पेरेंट्स के नज़रों में, रिलेटिव्स के नज़रों में, नेबर्स के नज़रों में, फ्रेंड्स की नज़रों में, ठीक है। तो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनना है कि नहीं, तो उसके लिए जॉब लेना है, इस ईयर में ही लेना है, ठीक है। डिटरमाइन होना है कि अभी इस ईयर में ही, करंट ईयर में ही आपको लेना है जॉब, ओके, क्योंकि सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनना है। ओके, सी देखिए, cynic. Cynic means one who sneers at the belief of others. निंदुक, ओके, जो किसी का निंदा करता है, ओके, अगर मैं हिंदी में बोलूं, ठीक है। तो एनीवे हमारा option number D is the correct answer. Next, a person who speaks more than one language. Okay, एक से ज्यादा अगर आप लैंग्वेज बोलते हो तो वो क्या बोला जाएगा? सपोज कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता है, ठीक है, तो आपको ये तो पता है कि मोर देन वन अगर कुछ भी होता है तो हम वहाँ पे पॉली यूज करते हैं, जैसे कि पॉलीगॉन हो गया है ना, तो यहाँ पे होगा polyglot, one who speaks more than one language, इसको हम बोलते हैं polyglot. Second option recluse. Recluse meaning क्या होता है? One who lives in solitude. Okay, one who lives in solitude. जो भी मीनिंग मैं लिख रही हूँ ना, वो मीनिंग आप ज़रूर नोट डाउन कर लो, ठीक है, प्रैक्टिस कर लो मेरे साथ, आपका ही फायदा है। स्टोइक, स्टोइक मतलब कि जो इंडिफरेंट है, कोई भी मतलब दुनिया के कोई भी प्लेजर से या पेन से वो इंडिफरेंट है, उनका कुछ फर्क नहीं पड़ता। One who is indifferent to the pains and pleasures of life. Okay, और इंसॉल्वेंट क्या है? इंसॉल्वेंट है who is unable to pay his debt. Okay, unable to pay his debt. इसका एक सुंदर सा इडियम है, ओके, इसको बोलते हैं इन रेड। इसका मीनिंग होता है spending and owing more money than is being earned. अब जितना कमा रहे हो उससे ज्यादा आप मनी खर्चा कर रहे हो, वो करके बैठे हो, ठीक है। Spending and owing more money than is being earned. Okay, इसका मीनिंग होता है इन रेड। ठीक है, तो हमारा जो आंसर है वो है first one, polyglot is the correct one. Okay, next, to work in opposition to. अच्छा, यहाँ पे जो ऑप्शन है कैवॉट, बेन, काउंटरैक्ट, बिल्क, तो इसका मीनिंग क्या है पहले देख लेते हैं। कैवॉट मीन्स होता है प्ले बॉयस्टरसली। ओके, अब बताओ ये बॉयस्टरसली क्या है? बॉयस्टरस मीनिंग होता है एनर्जेटिक और चीयरफुल। ठीक है, तो कैवॉट मीन्स होता है play boisterously and boisterous meaning होता है एनर्जेटिक, चीयरफुल। तो that means option number A is not our answer हो गया। अब होगा bane. Bane means a cause of great distress और एनोयंस। ओके, तो ये भी नहीं होगा। अब काउंटर रिएक्ट यही होना चाहिए। ठीक है, काउंटर रिएक्ट मतलब क्या होता है? टू वर्क इन ऑपोजिशन। अगर कुछ घटनाएँ घट रहा है तो उसको कम करने के लिए और उसको एकदम हटाने के लिए कुछ अगर ऐसा कुछ अप्लाई करे जो उनका इफेक्ट कम कर दे, टू रिड्यूस और remove the effect of something unwanted by producing an opposite effect. ठीक है, that is to work in opposition. That means हमारा जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। और बिल्क क्या है? बिल्क होता है cheat somebody out of what is due, specially money. Okay, cheat somebody out of what is due, that is bilk. Okay, तो हमारा जो आंसर है वो है option number C. Option number C is the correct one. Next, a person who shows a great or excessive fondness for one's wife, that is uxorious. Okay, अच्छा यहाँ पे आपको इन रेड बताया ना मैंने, आ, ये मुझे याद आ गया, यहाँ पे मैंने बताया था इन रेड। ठीक है, ऐसा एक और एक होता है इन पिंक। ठीक है, उसका मीनिंग है in good health. In the pink मतलब इन गुड हेल्थ। ठीक है, ये और एक मुझे याद आ गया इसलिए बता दिया। ओके, चलते हैं हमारे क्वेश्चन में। A person who shows a great or excessive fondness for one's wife is called uxorious. तो आंसर तो हमें मिल गया। अब, अब अदर्स जो ऑप्शंस है उसको देख लेते हैं कि उसका मीनिंग क्या है। पोटेंटेट, पोटेंटेट मीन्स इसका मीनिंग है अ मोनार्क और रूलर Especially an autocratic one, ठीक है। अपब्रेड, अपब्रेड का मीनिंग क्या है? Find fault with someone, scold, okay. Impregnable, ये भी अच्छा वर्ड है, ये भी पूछता है बार बार एसएससी में, ठीक है। इम्प्रेग्नेबल, इम्प्रेग्नेबल मतलब unable to be captured और broken into, okay, something which is unable to be captured और ब्रोकन इनटू। देखिए जो भी मैं लिख रही हूँ ऐसे मिक्स हो रहा है, तो आप ध्यान से देख के अपने कॉपी में नोट करना, ठीक है, ये इसके साथ मिक्स ना हो जाए, ओके। जगह थोड़ी कम है तो इसलिए मिक्स हो रहा है, ओके। जो भी मीनिंग्स है अगर आप नोट डाउन कर रहे हो तो ध्यान से नोट करना। पोटेंटेट मतलब क्या होता है? मोनार्क और ruler, special and autocratic one. Uxorious तो बोल ही दिया। अपब्रेड है फाइंड फॉल्ट विद समवन और scold, and impregnable is unable to be captured or broken into, okay. तो हमारा option number A is the correct one. Next, the philosophical theory that the self is all that exists, इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। तो पहले हमारा जो ऑप्शन है सॉलिप्सिज्म, सॉलिप्सिज्म का ही मीनिंग ये है कि the philosophical theory that the self is all that exist, मतलब एक selfish feeling, okay, the quality of being self centred, the quality of being self-centered, that is selfish, that the self is all that exists, मतलब वो सिर्फ वही खुद एग्जिस्ट करता है ऐसा, ओके। तो solipsism is the right one और उसका जो मीनिंग है वो भी हमने पता कर लिया। अब second one is trite. Trite meaning क्या है? लैकिंग ऑफ ओरिजिनलिटी और freshness, okay, which lacks originality, okay, trite. Arsenal, arsenal तो आई थिंक आपको पता होगा। आर्सेनल क्या है? A collection of weapons and military equipment, okay. यहाँ पे मैं सी करके ऐसे लिख रही हूँ, a collection of weapons and military equipment.
Okay, और नियोक्रेसी, नियोक्रेसी क्या है? गवर्नमेंट बाय न्यू और inexperienced hands. Okay, government by new और जो मैंने आपको बोला कि इनएक्सपीरियंस्ड हैंड्स, नियो, नियो से याद रखना कुछ न्यू, नया कुछ। Okay, neocracy means government by new और इनएक्सपीरियंस्ड हैंड्स। ओके, तो हमारा जो आंसर है वो है option number A. Okay, next, I am not thinking of the solution to this problem, I will cross the bridge when I come to it. अब क्या बोल रहे हैं कि मैं ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के बारे में सोच नहीं रही हूँ, ठीक है। That means इसमें क्या बोल रहा है कि I will cross the bridge when I come to it, मतलब ब्रिज जब आएगा तब मैं उसको क्रॉस करूंगी। इसका मीनिंग ये होता है कि जब प्रॉब्लम आएगा तब मैं उसका सॉल्यूशन के बारे में सोचूंगी, है ना। ये दो जो सेंटेंस है उसको अगर मैं ऐसे रिलेट करने की कोशिश करूँ तो यही निकलता है। अच्छा, तो हमारा ऑप्शंस क्या है वो देख लेते हैं। क्या बोल रहे हैं कि deal with something only when necessary, मतलब जब जरूरत पड़े, व्हेन नेसेसरी, तभी उसके साथ डील करना है। Deal with something only when necessary, तो यही होना चाहिए। यहाँ पे ही वो बोल रहे हैं कि जब ब्रिज आएगा तब उसको मैं क्रॉस करूंगी, that means जब प्रॉब्लम आएगा तब मैं उसके बारे में सोचूंगी, उसके सॉल्यूशन के बारे में। तो यहाँ पे भी वही है, deal with something only when necessary, जब मुझे लगेगा नेसेसिटी है तभी मुझे उसके साथ डील करना है, तभी उसको उसके प्रॉब्लम के सोल्यूशन के बारे में सोचना है। एंड उसके बाद जो है let someone else deal with the problem, ऐसा तो कुछ नहीं लग रहा है कि someone else will deal with my problem. Okay, not even think about the problem, ठीक है वो नहीं सोच रहा है, बट ऐसा नहीं बोला कि वो मतलब सोचेगा ही नहीं। ओके, तो ये भी नहीं होगा, not deal with problem at all, ये भी नहीं होगा। Option number A is the correct answer. Next, while it made Lawrence cry, Jack assured everyone that he was just trying to dash. अब यहाँ पे चार idioms से कौन सा होगा वो मुझे देखना है। Pull his leg, shoot fish in a barrel, play hard ball, put the cart before the horse. अब पुल हिज लेग मतलब क्या होता है कि to make fun of something और to make fun of someone, ठीक है। तो यहाँ पे वही हो रहा है कि जैक सभी को एश्योर्ड किया कि वो जस्ट टांग खींच रहा था उसका, लॉरेंस का वो टांग खींच रहा था, मतलब just make fun of him. But Lawrence started crying while it made Lawrence cry, वो टांग खींच रहा था बट लॉरेंस रोना शुरू कर दिया, ठीक है। तो pull his leg is the correct one. अब अदर्स जो भी idioms है वो देख लेते हैं, ठीक है। Shoot fish in a barrel, that is something extremely easy, extremely easy task, not difficult at all.
Shooting fish in a barrel, अगर एक बैरल के अंदर फिश रख के आप शूट करेंगे तो वो तो बैरल के अंदर कन्फाइंड है वो फिश, तो उसको शूट करना तो कोई हार्ड टास्क नहीं है, कोई डिफिकल्टी नहीं है इधर, तो इसलिए ऐसे आप सोच सकते हो, ठीक है। Shoot fish in a barrel, extremely easy, not difficult at all. Play hard ball means to deal seriously, okay, to act aggressively और in an unforgiving way, okay. And next है कि put the cart before the horse. इसका मतलब क्या है? मतलब गाड़ी तो घोड़ा लेके जाता है, ठीक है, तो गाड़ी के सामने घोड़ा होगा, कार्ट के सामने हॉर्स होगा, बट यहाँ पे बोल रहा है कि उल्टा हो गया, हॉर्स के सामने कार्ट रख दिया, ठीक है। Put the cart before the horse, horse के सामने ही कार्ट रख दिया, तो अब हॉर्स कैसे कार्ट को लेके जाएगा, ठीक है। तो that means क्या, जो ऑर्डर है वो रिवर्स हो गया, to reverse the normal order of something, okay. Anyway, सभी जो idioms है उस सभी के बारे में हमें मालूम पड़ गया कि क्या इसका मीनिंग है। तो अब हमारा जो आंसर है वो first one, pull his legs, मतलब मेक फन ऑफ समवन, ठीक है। Next, no matter how hard Matt tried to be different from his brother, they were ultimately dash. तो फर्स्ट हमारा जो ऑप्शन है slower than molasses. Slower than molasses, इसका मीनिंग होता है to be extremely slow, okay, to be extremely slow in something, that is slower than molasses. B is cut from the same cloth means to be similar, okay, to be similar or to be of same nature, ठीक है। That means क्या बोल रहा है कि मैट बहुत ट्राई किया कि उसको उनका जो ब्रदर है उससे डिफरेंट होने का, बट अल्टीमेटली क्या हो गया, कुछ सिमिलरिटीज आ गया उन लोगों के बीच में, ठीक है। देखिए cut from the same cloth मतलब एक जो कपड़ा है उसको अगर आप दोनों कपड़ों में डिवाइड करें और जितने भी कपड़े उससे काट कर आप यूज करें, वो बेस तो उसका वो क्लॉथ ही रहता है, ठीक है। यहाँ पे भी वो सेम ही बोल रहा है कि वो जितना भी डिफरेंट होने का कोशिश करे अल्टीमेटली वो तो उसका भाई है, ठीक है। इसलिए उनमें कुछ ना कुछ सिमिलरिटीज और कुछ ना कुछ सिमिलर नेचर, सेम नेचर देखने को मिल रहा है, okay. That is cut from the same cloth is the meaning, okay.
अब नेक्स्ट बोल रहा है throwing their weight around. Throwing their weight around means to use one's position और status to get an unfair advantage over others. देखिए ऐसे हम सोच सकते हैं कि थ्रोइंग देयर वेट अराउंड, ठीक है, वेट मतलब ये वेट को हम केजी में मत समझना कि अपना वेट, वेट मतलब अपना जो एक स्टेटस है जो, ठीक है, बोलते हैं ना अपना वेट लेकर चलता है ये बंदा, ऐसे बोलते हैं ना, ठीक है। तो अगर आपका जो स्टेटस है उसका अगर आप गलत तरीके से अपना फायदे के लिए यूज कर रहे हो, ठीक है, जो भी एडवांटेज आपको लेना नहीं चाहिए उसके लिए आप यूज कर रहे हो, ठीक है, तो उसको बोलते हैं कि throwing their weight around. Okay, लिखने की जगह नहीं है इसलिए मैं बोल रही हूँ, आप लिख लेना जरूर। Okay, that means to use one's position और status to get an unfair advantage over others. Next है last, spare tyres. Spare tyres means to have extra layers of fat around the waist. Okay, to have extra of fat around the waist. Okay, तो हमारा जो ऑप्शन है वो है option number B. Option number B is the correct answer. Next, the teacher gave a complex and vague assignment on purpose to see who dash. Teacher ने क्या किया, कॉम्प्लेक्स एक वेग असाइनमेंट दे दिया इंटेंशनली ऑन पर्पस, देखने के लिए कि कौन उसको समझ सकता है, ठीक है, ऐसा कुछ इसका मीनिंग होना चाहिए। तो क्या बोल रहे हैं कि thought out of the box, had a second thought, paled at the thought, thought poorly of. Thought out of the box meaning क्या होता है? To think in an unconventional way, in way that one is not expected to think. देखिए सोचने का ना एक पर्टिकुलर तरीका होता है। जनरली एक बोलते हैं ना, जनरली हम लोग यही सोचते हैं, जनरली हम लोग यही बोलते हैं, तो ये जो जनरली हम जो भी करते हैं ये कन्वेंशनल मेथड है, ठीक है, कन्वेंशनली ऐसा ही होता है। बट अगर आप कुछ हटके सोचना चाहे, अगर आप कुछ अलग तरीके से सोचना चाहे इन एन अनकन्वेंशनल वे, तो वो होगा think out of the box. ऐसे बोलते हैं ना think out of the box, मतलब जो सभी सोच रहा है वो तो एक ही, सब एक ही राइट, एक ही पाथ में जा रहा है, आपको वो पाथ नहीं चूज करना है, आप कुछ अलग तरीके से सोचने की कोशिश करो, ठीक है, that is think out of the box. तो इसलिए टीचर ने ये दिया है कि एक कॉम्प्लेक्स एंड वेग असाइनमेंट दे दिया है ये देखने के लिए कि कौन अनकन्वेंशनल तरीके से इसको सोच सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है thought out of the box is to think in an unconventional way.
Next है had a second thought. Had a second thought मतलब आप सेकेंड टाइम कुछ सोच रहे हो, आपका एक बार सोचना हो गया, आप फिर से उसको रिकंसिडर कर रहे हो, ठीक है। दैट मीन्स ऐसा कि आपने कुछ डिसीजन ले लिया है बट आप उसके बारे में फिर से सोच रहे हो, फिर से उसको रिकंसिडर कर रहे हो कि वो डिसीजन ठीक है कि नहीं। Okay, paled at the thought. Paled at the thought means pale हो जाना, बोलते हैं ना पेल हो गया उसका रंग पूरा। To be scared at the thought of something. Okay, to be scared at the thought of the something, that is paled at the thought. And D क्या है? Thought poorly of. Thought poorly of means to be thought of in a low regard, ठीक है। और ये हो गया टू रिकॉन्सिडर इट. ओके, तो ये रहा चारों के चारों जो Idioms है उसका मीनिंग। एंड हमारा जो आंसर है वो है option number A, that is thought out of the box. Next, smell a rat. अगर आपको लगे कि यहाँ पे चूहा हो सकता है तो आप क्या करोगे? आपको ऐसा लगेगा कि ये कपड़ा खराब कर देगा या अगर कोई भी पेपर है तो पेपर खराब कर देगा, ऐसा आपको लगना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो स्मेल अ रैट, इसका मीनिंग क्या है वो देखना है। Have no doubts about something, नहीं ऐसा तो नहीं। Feel that there is a loss in business, नहीं बिजनेस के बारे में बात नहीं हो रहा है, ठीक है। Think that there is a dead animal, नहीं ऐसा कुछ पर्टिकुलर के बारे में कुछ बात नहीं हो रहा है। तो left only one option, there is have a reason to suspect something. Okay, smell a rat means have a reason to suspect trouble. Okay, तो option number D is the correct one. Next, move heaven and earth, that means कि everything you can do to achieve something. यही तो आप लोग कर रहे हो ना अपने एग्जाम्स के लिए, अपने जॉब्स के लिए। Move heaven and earth, you are doing everything to achieve your goal. Okay, तो पे फॉर समथिंग नहीं, make every effort to achieve something, यही करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। Start something new, make difficult choices, ये सब नहीं होगा, ठीक है। तो move heaven and earth means make every effort to achieve something. इसका ना और एक इडियम होता है, मुझे याद आ रहा है, एक होता है, ये आप सुना होगा, लीव नो स्टोन अनटर्न्ड, ठीक है, लीव नो स्टोन अनटर्न्ड, ठीक है। Try every possible course of action in order to achieve something, try every possible way, okay, to achieve something. Okay, तो हमारा जो ऑप्शन है option number B is the correct answer. Okay, next, In the nick of time. In the nick of time means just before the last moment when something can be changed और something bad will happen. मतलब कुछ घटना घटने के आगे एकदम लास्ट मोमेंट जो है उसको हम बोलते हैं in the nick of time. तो ये the beginning of a month नहीं होगा, स्पेशल ओकेशन भी नहीं, at the last possible moment यही होगा हमारा correct answer. A long delay ये भी नहीं। और एक मुझे याद आ रहा है at the eleventh hour, okay, एक होता है एट द इलेवेंथ आवर, मतलब एकदम last possible time, the last moment, इसका भी यही मीनिंग होता है, ठीक है। एनीवे anyway, हमारा जो आंसर है वो option number C, at the last possible moment. Next, to turn over a new leaf, okay, something new, कुछ नया के बारे में बात कर रहे हैं, कुछ पॉजिटिव चीजें। अगर कुछ भी नया होता है तो हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि कुछ अच्छा ही होगा, है ना, कुछ बुरा होगा, कुछ नेगेटिव होगा, कुछ खराब होगा, ये तो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता है। सभी का ऐसा एक्सपेक्टेशन रहता है कि अगर कुछ भी नया होने वाला है तो वो कुछ अच्छा ही होने वाला है, ठीक है। तो इसका मीनिंग क्या है? To turn over a new leaf, that is to start to act और behave in a better और more responsible way, which is our option number A, to change your behaviour in a positive way, ठीक है, कुछ अच्छे डायरेक्शन में, in a positive way, okay. To become famous नहीं, टू बाय न्यू थिंग्स तो होगा ही नहीं, टू अंडरस्टैंड अदर्स प्रॉब्लम्स, ये सब नहीं है, ठीक है। तो आपका जो बिहेवियर है, आप और भी रिस्पॉन्सिबल तरीके से बिहेव करेंगे, यही होगा हमारा आंसर, ओके। नेक्स्ट, तो option number A is the correct one. Next, once in a blue moon, okay, ये भी एक कॉमन क्वेश्चन है एसएससी का। एसएससी में ये टाइप का क्वेश्चंस बार बार पूछा जाता है। Once in a blue moon हम किसे कहते हैं? जो कि बहुत रेयरली देखने को मिलता है, something which happens very rarely और इनफ्रिक्वेंटली, जो कि है हमारा option number B, rarely and infrequently is the correct answer, ठीक है। ऑलवेज एट रेगुलर इंटरवल्स, इसका तो मीनिंग ही सेम हो गया, ऑलवेज रेगुलर इंटरवल्स, ये तो मीनिंग ही सेम हो गया, सिमिलर मीनिंग है। अ नेचुरल ऑकरेंस नहीं है क्योंकि इसका मीनिंग वो नहीं है, ठीक है। तो जो हमें जस्ट देखने को मिलता ही नहीं है इनफ्रिक्वेंटली, मतलब जब मैं प्रिपरेशन कर रही थी तब मेरा फ्रेंड्स भी मुझे ऐसा ही बोलता था कि तुझे तो मतलब दिखाई नहीं देता है, तो कहाँ गया है once in a blue moon, ऐसा idioms मेरे ऊपर एप्लीकेबल होता था तब, ठीक है। तो anyway option number B is the correct answer, okay. Next, It was raining, अब ये तो बहुत फेमस है, ये तो मैं एकदम चाइल्डहुड से ये सुन रही हूँ कि अगर बहुत ज़ोर से बारिश आए तो क्या बोलते हैं, it was raining cats and dogs. ठीक है, यहाँ पे ऐसा ऑप्शन दे दिया कि सभी एनिमल्स का नाम है, अब कौन सा होगा समझ नहीं आ रहा है, है ना। तो यहाँ पे होगा कैट्स एंड डॉग्स, ये कॉमन है, पता नहीं क्यों इतने लोगों ने ये स्किप किया है, 19% स्किप कर दिया, ओनली 76% इसको करेक्ट अटेम्प्ट किया है। तो it was raining cats and dogs होता है, ठीक है। कैट्स एंड डॉग्स मतलब बहुत जोर से बारिश हो रहा है, मतलब रेनिंग हेवीली, उसको हम बोलते हैं कैट्स एंड डॉग्स। ओके, तो option number B is the correct one. Next, meeting him at the party after the misunderstanding was a good idea to break the ice. Break the ice हम कब बोलते हैं, जब दोनों स्ट्रेंजर और ऐसा कुछ है जिनके दोनों के बीच में बात नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ हुआ जिससे कि वो उन दोनों के बीच में जो टेंशन क्रिएट हुआ है, जो मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हुआ है, वो खत्म हो जाए, ठीक है। Do और say something to relieve tension और get conversation going in a strained situation और when strangers meet. तो यहाँ पे सिचुएशन तो यही है ना कि meeting him at the party after the misunderstanding, दोनों के बीच में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हुआ था, बट उसके बाद वो दोनों पार्टी में मिले, and that was good idea to break the ice. उनके बीच में जो भी तनाव था उसको रिलीव करने के लिए, उसको खत्म करने के लिए ये एक अच्छा आइडिया था, ठीक है। That means to make someone comfortable, to make someone more comfortable and relaxed. Okay, break the ice. इसके साथ आइस का कोई भी लेना देना नहीं है, इसलिए breaking ice together, drinking an ice drink, ये सब और ड्रिंकिंग के साथ भी कोई लेना देना नहीं है, तो ये सब नहीं होगा। To break the ice means to make someone more comfortable और relaxed. Okay, option number D is the correct one. Next, the children of a businessman learn the ropes at an early age. अब देखिए, the children of a businessman learn the ropes, पहले तो ये रोप्स के साथ कुछ लेना देना ही नहीं है, ठीक है। एट एन अर्ली एज मतलब ऐसा कुछ होगा कि बिजनेसमैन का जो बच्चे हैं उन्होंने कुछ बहुत अर्ली एज में सीख लिया है जो उनके फादर से रिलेटेड है, फादर के जॉब से रिलेटेड है, ठीक है। तो लर्न द रोप्स, इसका मीनिंग होता है to find out how to do something, to acquire expertise, to acquire expertise. Okay, बहुत अर्ली एज में वो लोग सीख गए थे कि बिजनेस कैसे करना है। The children of a businessman learn the ropes at an early age, that is learn to do particular jobs, क्योंकि ये जो भी है ऑप्शन सब रोप से रिलेटेड है, ठीक है। तो इसलिए first one be the correct answer, learn to do particular jobs. Okay, Next, to feel at home. अब घर में हम कैसे रहते, बहुत रिलैक्स्ड होके, बहुत कंफर्टेबली रहते हैं, मतलब कोई झंझट नहीं है, कोई हमें नहीं देख रहा है, अपने आप की तरह रहो, है ना। That means कि हम कंफर्टेबल रहते हैं, रिलैक्स रहते हैं, है ना। कोई गेस्ट आए तो हम भी ऐसे बोलते हैं ना, to feel at home. Okay, to feel at home means to feel comfortable. Okay, comfortable feel करना, ठीक है। Second one will the correct answer. Next, nail biting. अब नेल बाइटिंग में पता नहीं क्यों इतना लोग स्किप कर लिया, क्योंकि ये तो बचपन से हम लोग जानते हैं। नेल बाइटिंग मतलब कि नाखून चिबाना। अब नाखून हम कब चिबाते हैं? जब कोई ऐसा कुछ मतलब तनाव क्रिएट हुआ है, अरे हमारा रिजल्ट आने वाला है, जैसे कि एसएससी का रिजल्ट आने वाला है और निकल ही नहीं रहा है, कब से हम एकदम मॉर्निंग से वेट करें कि कब रिजल्ट आउट होगा, कब रिजल्ट आउट होगा। एक मतलब बहुत तनाव वाली एक सिचुएशन क्रिएट हुआ है, एक सस्पेंस क्रिएट हुआ है, अरे रिजल्ट कब निकलेगा, कब मेरा नाम आएगा भी या नहीं, एक सस्पेंस है ना वो कि मेरा नाम आएगा भी या नहीं। ओके, ये सिचुएशन के लिए हम क्या करते हैं, किसी का आदत होता है नाखून चबाना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं जब हम सस्पेंस, कुछ सस्पेंस क्रिएट हुआ है तो तब वो उस उस कंडीशन के लिए, उस सिचुएशन के लिए हम ऐसे नाखून चबाना शुरू कर देते। तो नेल बाइटिंग का ये मीनिंग होता है कि सस्पेंसफुल। ओके, पीसफुल मतलब शांति, ओके, प्लेंटीफुल मतलब ज्यादा, अगर कुछ ज्यादा है, plenty, okay, existing in plenty, कुछ ज्यादा है। जॉयफुल मतलब शोइंग जॉय और हैप्पीनेस। ओके, तो हमारा जो आंसर है वो है option number D. Next, out of date, ये तो नाम से ही समझ आता है कि क्या होगा, ठीक है। आउट ऑफ डेट मतलब अभी का नहीं है, आउटडेटेड हो गया, ये आउटडेटेड है, ठीक है, something which is old fashioned. Out of date ये तो एकदम सिंपली मतलब इसका जो मीनिंग होता है वही होगा, और कुछ यहाँ पे जो ऑप्शन है वो देखने की जरूरत ही नहीं है। A dead seat, a worthless fellow, a being careless, कोई मीनिंग नहीं बन रहा है ये वर्ड्स के साथ, है ना। तो out of date means outdated, something old fashioned. Okay, option number B is the correct one. Next, sail in the same boat. Okay, sailing in the same boat. अगर मानो कि मैं और आप दोनों एक बोट में जा रहे थे, सडनली बहुत जोर से बारिश आ गया, सी में है हम, ठीक है, सी में हमारा बोट सेल हो रहा है, तो बहुत जोर से बारिश हो गया। तो अगर बारिश ऐसे बहुत जोर से आया है और हम दोनों ही बोट में है, तो हमारा कंडीशन क्या है, सेम ही है ना, सेम कंडीशन में ही है ना हम, ठीक है। तो इसका मीनिंग भी यही होता है, be in the same situation as others. वो एक बोट में जितने भी लोग हैं, अगर जोर से बारिश आता है तो सभी का ही तो हालत सेम ही होगा ना, सबको ही डर लगेगा, अरे मतलब बच के घर जा पाएंगे या नहीं, ऐसा सिचुएशन क्रिएट हो जाएगा ना। तो be in the same situation as others will be the correct one. Others जो भी है, be in heavy debt, go for a boat ride, pay a very low price for something, ये सब मैटर नहीं करता है, ये सब नहीं होगा। सेल इन द सेम, ये सेम वर्ड से ही आपको समझ में आ जाएगा। जो भी वर्ड्स है ना उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की कोशिश करना, बाकी तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो sail in the same boat means be in the same situation as others. Option number A is the correct answer. Next, I told you not to play the prank but you didn't listen, now face the music. अब बोल रहा है कि मैंने आपको बोला था कि प्रैंक नहीं खेलना है, ठीक है, प्रैंक नहीं खेलना है, बट आपने तो नहीं सुना। अब उसके बाद क्या होगा? मैंने आपको बोला था कि प्रैंक नहीं खेलना है, फिर भी आपने नहीं सुना, आप भुगतो, यही तो हम लोग बोलते हैं। तो नाउ फेस द म्यूजिक मतलब जो भी होगा आप खुद संभालो, एक्सेप्ट द कंसिक्वेंसेस, जो भी कंसिक्वेंसेस होने वाला है उसका एक्सेप्ट करो, ठीक है। Put on your phones, listen to the songs, sing popular songs. The idiom face the music is nothing <laughs> related to music, okay? So eliminate all the options because all these options are related to music, okay? So face the music means accept the consequences, okay? Option number A is the correct one. Next, Pradeep was so tired that he hit the sack as soon as possible. तो वो इतना tired था कि he hit the sack as soon as possible. अब hit the sack means होता है to go to bed, okay? इतना टायर्ड था कि वो जितना जल्दी हो सके जाके सो गया, to go to bed. तो ये तो पास में हो रहा है इसलिए होगा went to bed. Pradeep was so tired that he hit the sack. Hit the sack means went to bed, okay? Idioms का यही मजा है कि अगर आप नहीं भी जानते हो ना, सिर्फ सेंटेंस पढ़ के और ऑप्शंस एलिमिनेशन से भी आप इजीली ये अटेम्प्ट कर सकते हो। देखिए जो सेंटेंस है उससे क्या आपको ऐसा लग रहा है कि डिफीट से रिलेटेड कुछ है या किक से रिलेटेड कुछ है? नहीं है ना, ठीक है। तो ऐसे ही करके हमें सीखना है, ऐसा नहीं कि हमेशा रट्टा मारना है, इडियम्स है तो रट्टा ही मारना है, रट्टा मारना नहीं होता है हमेशा। आप पढ़ के अंडरस्टैंड करके भी बहुत कुछ याद रख सकते हो, सब कुछ आपको जबरदस्ती मेमोराइज करने की जरूरत नहीं है, ओके। तो hit the sack means went to bed. Option number B is the correct one. Next, my aunt has the gift of the gab and can socialise in any group. अब the gift of the gab, ये भी एसएससी का एक फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है। Gift of the gab means the ability to speak flawlessly, okay, the ability to speak fluently and eloquently. मुझे ये इलोक्वेंटली का मीनिंग बताओ कमेंट करके, ठीक है। ये इलोक्वेंटली का मीनिंग बताओ कि इलोक्वेंटली का मीनिंग क्या होता है, ओके।
तो गिफ्ट ऑफ द गैब मतलब आप बहुत अच्छा स्पीकर हो, बहुत अच्छे एक ओरेटर हो, ठीक है। ओरेटर भी एक वर्ड होता है, बहुत अच्छा ओरेटर हो, ये एक बहुत अच्छा कैपेबिलिटी है एक्चुअली। मतलब आप जो भी सेक्टर में जाओगे ना, be it IT sector, be it government sector, अगर आपका बोलने का कैपेबिलिटी अच्छा है तो बस उससे ही आप सब कुछ जीत जाओगे। वो इतना अच्छा एक आपके अंदर एक पावर होगा, आप इतनी अच्छी तरीके से लोगों को अगर समझा सकोगे तो वही आधा काम वहाँ पे आपको हो जाएगा, ठीक है। तो आपका स्पीकिंग एबिलिटी अच्छा होना चाहिए। आप जो भी सेक्टर में जाओ, कहीं पे भी चले जाओ इस दुनिया का, आप अगर अच्छा बोल सकते हो तो आपके लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है, ठीक है। तो हमारा जो यहाँ पे आंसर होगा कि ability to speak eloquently, okay. ये एलोक्वेंटली का मीनिंग मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो option number D is the correct one. अब हमारा लास्ट क्वेश्चन आ गया, okay. The apple of discord among the brothers was their father's mansion in the country. Among the brothers मतलब कुछ तो प्रॉब्लम है, नहीं तो ऐसा was their father's mansion in the country मतलब उनका जो फादर का मैंशन है उसको लेकर कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो जो भी ऑप्शंस है देखिए, hopeful attention, fruitful discussion, sincere affection, ये सब नहीं, कुछ गड़बड़ है, okay. Apple of discord means cause of quarrel, that is reason of quarrel, reason for quarrel. Reason for quarrel क्या है? फादर्स का जो मेंशन है इन द कंट्री वो रीजन फॉर क्वारल है, ठीक है। ये एप्पल और एक होता है ना एप्पल पाई ऑर्डर, इसका मीनिंग बताओ, मुझे लगता है सभी इसका मीनिंग बता पाएंगे। बहुत ही अच्छा इडियम है एप्पल पाई ऑर्डर, ठीक है। एप्पल ऑफ माई आई ये भी बोलते हैं ना, इसका भी मीनिंग बताओ कमेंट करके, ठीक है। एप्पल से रिलेटेड ये तीनों ही मुझे याद आ रहा है अभी, apple of discord, apple pie order, apple of eye, ये दो कमेंट करके मुझे बताओ कि इसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। आई होप कि ये सभी को ही पता होगा, ओके। एनीवे, हमारा जो क्वेश्चन का आंसर है एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, इसका आंसर है reason for quarrel, option A is the correct one, okay. I hope कि इस सेशन से आपको कुछ ना कुछ मदद जरूर मिला होगा, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन आंसर हमने डिस्कस नहीं किया, ये स्मार्ट बुक से हमने क्वेश्चन आंसर के साथ साथ हर एक ऑप्शंस का भी एनालिसिस किया है। अगर ऑप्शंस में कोई अननोन वर्ड है वो भी आपके साथ डिस्कस किया, अगर ऑप्शन में चार चार अलग अलग इडियम्स है वो हर एक इडियम ने हमने डिस्कस किया कि हर एक इडियम का मीनिंग क्या होता है, ठीक है। आप ज़रूर ये सब नोट डाउन करना, क्योंकि आफ्टर अ सर्टेन टाइम क्या होता है कि हम भूल जाते हैं, तब क्या होगा कि आपने इतना टाइम इन्वेस्ट करके जो ये पढ़ा इसका कुछ मीनिंग नहीं रहेगा। अगर आप वो आपका मेमोरी से ही अगर वो हट जाएगा तो इतना टाइम इन्वेस्ट करके ये सेशन अटेंड करने का कोई मीनिंग ही नहीं बनता। इसलिए अगर आप लिख के रखोगे तो आफ्टर अ सर्टेन टाइम आप वो रिवाइज भी कर पाओगे। वो रिवाइज अगर आप साथ साथ करोगे तो जो भी आपने ये टाइम इन्वेस्ट किया वो यूटिलाइजेशन होगा।
एक्चुअल यूटिलाइजेशन इससे ही होगा, ठीक है। तो जो भी आपको पता नहीं है, जो भी आपको नया लग रहा है, वो ज़रूर ज़रूर आपको नोट डाउन करना ही है, ओके। मैं हमेशा आपको ये सजेस्ट करती हूँ कि जब भी आप कोई भी सेशन देखने बैठो, कोई भी, ऐसा नहीं कि मेरा बोल रही हूँ, सभी का, अगर कोई भी यूट्यूब से आप कोई भी पढ़ने बैठोगे तो आप कॉपी पेन लेके ही बैठना, ठीक है। क्योंकि आप तो पढ़ने बैठ रहे हो ना, खाली तो आप कुछ एंटरटेनमेंट के लिए तो नहीं बैठ रहे हो कि सोए के आप वीडियोस देख रहे हो। टेबल में प्रॉपरली बैठ के कॉपी पेन लेके आपको वीडियो देखना है, जिससे कि आप जो पढ़ रहे हो वो ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्टिव रहे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। That's all, thank you.